हीजुदे टैट्स आज हम लोग ओ लेवल के बारन में जानेंगे ओ लेवल कोर्स क्या होता है इसके द्वारा गुन होता है इसके लिए कौन सी इलिज्बिल्टी है कौन से लोग इस पॉर्म को फिल कर सकते है इस प्रिक कितने पार्ट हैं इसके से लेवर्स क्या है यह सब चीज आप लोग जानेंगे सबसे पहले सुदू करते हैं वह लेवल क्या बता है वह लेवल एक को सोता है जो निलीट के द्वारा संचालित होता है निलीट जो डुएक सोसाइटी का नाम बदल का निलीट रखा गया नेशनल इस चूट आप लेक्टरानी कानी इनफर्मेशन टेखनोलोजी के द्वारा यह कोस चलाया जाता है यह पोर्स फान्सोवीज घंटे का होता है घंटे कर रिसाफ से अगर कोई पढ़े तो अगर एक घंटे पढ़े तो कही दिन के लिए होता है यह कोस एक दो समेश्टर कर यूज किया है फर्स समेश्टर में दो पेपर पहला पेपर और दूसरा पेपर सेकेंड समेश्टर में थीसरा पेपर और चौथा पेपर इसमें जो टेम प्लस टू कर लेते हैं लोग वही लोग इस फान को फिल कर सकते हैं या तो टेम के बाद आई टी लोग वह लोग इस पॉंग कर सकते हो लेवल किया हो सकता क्यों पर रहे क्योंकि सरकारी जोब में या कहीं पर भी ओलेवल किया हो सकता है है तो हमको वो लेवल पढ़ना पड़ेगा वो लेवल के बारे में जानकारी है तो सबसे पहले सुरू करते हैं कि से भीयल में क्या होता है समिस्टर वन में दो पेपर हैं पहला है आई टी टूल्स ऑई विज्नस सिस्टम और दूसरा है डिजाइनिंग सब्सक्राइब फिर तो बजनेसर लिए सब्सक्राइब नकरेफलोर असलियून और सब्सक्राइब जिस्ट क्वких तो एक हासा इस्तरिटर प्रेट्रैप जरी चेहां सब्सक्राइब कि Memory बहुंट सारे चीज चीजो computer hardware है software किसे करते हैं विंडो क्या होता है यह सब्चीज कंप्प्टर में इंट्रुडक्षन आप कंप्प्प्प्र में यह लोग जानेंगे इंटुडक्षनाप किसे काते हैं अगर आपको यह सब चीज त्यार है तो आप इस पहला पॉइंट आप त्यार कर लेंगे इंट्डुडक्शन आप कंप्यूटर में यह देखना पड़ेगा दूसरा आप अप्रेटिंग सिस्टम और प्रेटिंग सिस्टम क्या होता है कम्प्यूटर को चलाने के लिए उपरेटिंग सिस्टम क्या सकता होती है बीना उपरेटिंग सिस्टम के कंप्यूटर नहीं चल सकता है तो इसने कंप्यूटर के ऑपरेटिंग सिस्टम के का डेफनिशन ऑपरेटिंग सिस्टम की नीट्स ऑपरेटिंग सिस्टम का इन्वार्मेंट ऑपरेटिंग सिस लेकिन आप लिब्रेशन आप सकता है विल्डू में स्क्रीन आप लो आइकन क्या होता है डेक्स्ट आप किसे करते हैं माइव कंप्यूटर माइड़ मेंट इंटरनेट एक्स्प्लोरा रिसाइकल भी इन सबसे क्वेश्चान आता है तो इन चीजिए यह टॉपीक आपको पढ ऐसके यह लेकिन अब लिब्ले आप इसके राइटर का प्रेव करते हैं है ले पाई generateμεना है यह में सापीस का वार्ड नहीं पढ़ना है जो में सब्सक्राइब जो मेनु वेस उसको हम लूप पढ़ेंगे उसमें कितने मेनु पाए जाते हैं कौन साटूल कर क्या कार रहें सौटकट भी बदल गए हैं में सब्सक्राइब के बाद राइटर का सौटकर कुछ चेंज सब्सक्राइब करेंगे तो उसको उसी तरीके से प्राइब में करते थे उसी प्रोसेस के द्वरा हम लोग इसमें भी मेल मर्ज एडर फुटर हाइपर लिंग बुक मार्क्राइब इन सब चीजों को टेबल करना या ड्राइइंग का यूज़ करना इमेज उसकर ना ग्राफिक का यूज़ करना सारा अंगलों सेंप कर देंगे लेकिन वह MS आपीस का वाड़ जो है वह वाइन यह जो है मैनुबेस आधारिद साफटर है मैनुबेस प्रोग्राम में इसका प मारे मिला का जैनल क जाया होते हैं सब conversion करना सब्सक preparedness करना ये सबॉंवह पिर्बड़ करना चार्ड कैसे यूज करते हैं और सार्ट इसके है तरह तरह यहां पर कालक में पढ़ लेंगे तो कि इसमें इसका इंप्रेस पढ़ेंगे लिए पिसके इंप्रेस को पढ़ेंगे यह में इसमें क्या होता है सरदाइद करते हैं नइसलाइट बनाना पुरानी ऀंपन करना धाना कि शांख्याग कई अब जो हम दोटेंगे इंप्रेस्में सारे जोrans प्रब्न परेटेंगे तो इन तीनों तो प्रेटकलिभ वह थ Avatar पड़ेगे हम को यादना है कहां पाजाता है कि सब्सक्रण का होता है क्या होता है क्या इसने तो दियाता है इसमें भी दिया हुआ है लेकिन कहां पर क्या है यह हमको ध्यान से बढ़ना पड़ेगा तब जाकर हम इसको इससे रिएटेड़ को हम लोग कर सकते हैं इसके बार इंट्रोडक्षन आप इंटरनेट इंटरनेट क्या होता है इंटरनेट की सुरुआत कैसे हुड़ी इंटरनेट का क्या कारें इंटरनेट की हिस्ट्री क्या है इंटरनेट को सबसे पहले किसने बनाया इन सब चीजें के बारे में इंटरनेट अब कैसे कारे करता है आई-पी और कैसे कारे करता है इंटरनेट के स आता हम लोग 2 पर दूल government करते हैं इमेल होता है काय से बनता है उसके दरबरबस करा करा आ जैसे हम लोग गूगल प्लस है फेस्बूक है और ट्विटर है जितने सारे सोसल नेटवर्किंग की साइट है इसके बारे में कुश्चान आ सकता है एंड गवर्नेंट सर्वेस सरकार द्वारा संचली जो भी उजना नाया एपस जो भी उज्च किया रहे हैं उन सब आपस के बारे में हम लोग जानकारी लेंगे कि वह सब कैसे कारी करते हैं डिजिटल फाइनेंशियल टूल्स डिजिटल हैंने सब्सक्राइब करते हैं लोग किसी भी चीज को करते हैं बैंकिंग कैसे करते हैं कितने दिन में हमारी मेंचियोटी होती है सब्सक्राइब करने पर कैसे ब्याज प्राप्त होता है कि लोग बैंक लोन देता है यह सब्सक्राइब इसमें पढ़ेंगे इससे क्वेश्चन आ सकते हैं ठीक है इसके बाद अप्लिकेशन ओवर्वीव आप फूचर इसकिल्स कर सकते हैं साइबर सिक्रोटी क्या है क्लाउट गंपूटिंग क्या है मैं मुबाइल क्या है यह नए नए टॉपिक आपको त्यार करने पड़ेंगे तभी जाकर कोई यह ओ लेवल का पहला क्वेश्चन पेपर पहला पेपर अप्लोड आईटी टूसें बीजनेस सिस्टम को अप्लोड क इसमें सबसे पहले कंपूटर के बारे में दूसरा है ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में यहां से यहां तक लिप्री आपीश क्यूंए है रैटर केलक और इंप्रेस्ट में के पढ़ेंगे इसके बाद इंटरनेट इमेल सोचल लेट वर्किंग इगवर्नेंट सर्विस डि इसपटीन करते हैं करते हैं इसके निरमार की कहां पर किया घानि आगा कीण करते हैं कौन कौन से लैंगवेज का यूज करते हैं सबसे पहले दिया और पढ़ेंगे एडिटर कौन कौन से प्रोग्राम है जिस पर हम लोग वेब पेज को बना सकते हैं सबसे सिंपल है नोट पाइड इसके बार नोट पैड प्लस प्लस इसका प्रेउग करते हैं और दॉट念र पर भी हम लोग इसका यूज करते हैं बहुत इसका इरे प्रोग्राम में दिछमें लोगving व भीर एक बनाते हैं वेबसर को बनाते हैं तो सबसे पहले पढ़ेंगे कि किन किन चीजों पर कौन कौन से एडिटर हैं जिस पर हम लोग अपना वेब पेज करने मार्ट करते हैं इसके बाद दिया है HTML बेसिक बेसिक स्टक्टर क्या है उसके कान कौन से टाइब क्या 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 उसमें प्योग किया जाता है दूसरा पॉइंट है सी एसस जो है एस टिए मिल के साथ ही यूज किया जाता है जिसका फुल फाम है कैस्केडिंग स्टाइल जब तक करा सकते हैं CSS क्या होता है CSS क्या कर सकते हैं CSS क्या करता है HTML के ले पेस्ट के ले आउट को मडिपाई करता है डिजाइन करता है इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं बना सकते हैं अच्छा बना सकते हैं क्वालिटी प्रोड़क्ट बना सकते हैं ठीक है इसके बाद CSS फ्रेमवर्क यानि CSS का कैसे कारे करता है पुरा फ्रेमवर्क हम लोग पढ़ेंगे CSS का पुरा डिटेल CSS में काउन फॉन से और जो आल्लाइन टूल्स जो यूज किया जाते हैं डॉट्री सी के द्वारा हो सब हम लोग यूज करेंगे CSS फ्रेमवर्क में जावा स्क्रिफ्ट जो एक इसका यूज किया रहा है ठीक है यहां इसके बारे में प्रिट या इसको इंप्लिमेंट करते हैं इसके बाद नहीं इदर फोटो को सकते हैं लेकिन Photoshop आपको पढ़ना है अगर आपको इस दूसरे चिप्टर में पढ़ने हैं दूसरे question paper को कर रहे हैं तो आपको Photoshop बढ़िया से आना चाहिए वेब publishing and browsing वेब कैसे publish किया जाता है कैसे हम वेब पेज को बर्जेश करते हैं कैसे हम वेब पेज को तो respectoon can पुझ्टर करते हैं और किले चीजों पर हम लोगम वेब पेज को क्या करते हैं रहां करते हैं तो पहले हमने दूसरे आपके बारे में बताये आप नेक्श्ट दो पीपर के बारे में मेरा हम आपको बताने जा प्रोड्रामिंग में प्रोड्रामिंग में प्रोड्रामिंग होता क्या है प्रोड्रामिंग कैसे करते हैं प्रोड्रामिंग का यूज क्या है प्रोड्रामिंग कैसे बनाते हैं किसी विची की प्रोड्रामिंग हम लोग कैसे करते हैं प्रोड्रामिंग के बारे में सारा कुछ हम लोग इसमें जानेंगे इसके बाद एल्गोरिफम माइन फ्लोचार्ट आम यौं को कहा को यूज करते हैं काूं को से छाट का कहा होते हैं इसके बारे में जहनेंगे तीसरा और אिट्थन yht क्या होता है पाइज़ एससे लेड़ सब्सक्राइब को बना क्いつ में एकृषण मेट एंड़ पाइफंस्ट स्टेट्वेंट इसमें सब से परदिया है operators पाइफन के इसके बाद के स्टेक्मेंट कांपां से होता है इस ती चीजों परम लोग इस पांट के दवरा त्यार कर लेंगे ठीक है ऌला किस में नेदा कंटने करते हैं इसके बारे मैं यूजड के बंडेता किया होता है यहूंございます प्रकार कि देटा की किस मा रखा जाता है इसको एमगर आखे आंगे And करते हैं प्रकार क्या है कि कौन कॉन से क्षच करते हैं कौन से करते हैं किस प्रकार के डिये टाइक को करते हैं इसको जानने के बाद फाइल प्रोसेसिंग कैसे प्रोसेस किया जाता है कि प्रोसेसिंग क्या होती है इसको जानेंगे इसको पाइटन का इसको बहुत ज्यादा बड़ा हुआ है इसमें पाइटन के बहुत ज्यादा यूज किया रहा है नंपी बैसिक और बहुत सारे पाइथन के बारे में जाने के पाइथन एक प्रोग्रीमिंग्ग paying क्या होता है प्रोग्रामंग क्या होता है इसकोप क्या है पाइथन के बैसिक यह सब चीज यह पदर तीसरे पेपर में पढ़ेंगे अगर इतना त्यार कर लेंगे आप लो तो थार्ट पेपर आपका अच्छे से पास हो जाएंगे इसके बाद फोर्थ है इंटरनेट करते हैं तो कौन से इंटरनेट करवारा हम लो करते हैं प्रोटोकॉल एनिक कम्यूकेशन मॉडल कौन से कम्यूकेशन मॉडल होता है कि बउले बताऊंगा कि बहुत सारे मॉडल होते हैं ठीक है और कैसे कैसे करेंस करीशनीं होते हैं इसके बारे में सेंसर क्या होता है एकुरेटर यह क्या होता है एंड माइक्रो कंट्रों कंट्रोलर है कै इसके बारे में हम लोस्ट जानेंगे ब्लिंग आई ओटी अप्लिकेशन यानि काइसे हम लों इंटरनेट आफ फिंग्स के अप्लिकेशन को जानेंगे security and future of the IOT ecosystem security सबसे महत्पूर्ग विशा है security किसी भी अगर हम अप्लिकेशन को बना रहे हैं तो security कौन-कौन सा यूज़ करेंगे security बहुत important factor है जिसको हमको seriously पढ़ने ज़रूरी है उसका ecosystem क्या है ecosystem किसी भी चीज़ को balance बनाने के लिए इसका system होता है कि कैसी उसको balance बनाया जाए इसका system होता है soft skill and personality development soft skill यानि हमारा personality कैसा है हम कैसे बात करते हमारा communication skill क्या है हमारा पास leadership की नहीं हम अपने personality को कैसे develop कर सकते हैं यह त्यार्टिकल आपको नालेज्ज यह त्यार करना पड़ेगा आपको त्यार करना पड़ेगा तो फूर्थ जो हमारा पर है आयोटी एंड अप्लिकेशन मने इंटरनेट आप तिंक्स और उसके application उसके application के साथ उसकी security उसके security के साथ आदुका इसकी उसका पूरा ecosystem इसके बाद हमारे personality को कैसे develop किया जाए हमारे personality में क्या कैसी होनी चाहिए communication skill अच्छी होनी चाहिए कौन कौन सी चीजा हमारे बाद कर सकती है उसके बारे में हम लोग इसमें पड़ सकते हैं तो यह चार आपके पर है इसको हम लोग त्यार कर लेंगे इसमें सव नंबर के कोई question पर आते हैं theoretical इसके बाद practical यूज होगा तब जाकर हमारा प्रोजेक्ट बनता है अब हम जानेंगे कि वह लेवल करने के बाद हम लोग किन-किन क्वाब के लिएग कर सकते हैं किस कौन कोन से जावाब के लिए अच्छे भी हैं जैसे सबसे पहला एक computer operator दिस कॉइंब अगर computer operator क्या सकता हो या उसको में सापार एस या लिट्रे यह कोई और चोटा मोटा काम करना ओए प्रिंटिंग से संबन्दी तो एक सल से संबन्दी तो कुछ भी अगर आप उसको करना चाहिए तो आपको अगर वहां पर जॉब देटर का जॉब कर सकते हैं इसमें डेटा प्रेटिंग का भी काम कर सकते हैं बैबभसायटर् गींट के लिए से लेकर को दूब नहीं करने आने सब कुछ आपको कटे आना चाहिए सब्सक्राइब टिसरा है एफ डवलपर वैबसाइट को डवलप करना वड़लोप करना पूरी व्लपर्फाइट जैसे निकरता कि अब को प्रयंसरह किया जाता है टश्री तब करते हैं तुमंदकर श्रय गाहीं हक्ति प्रजम लोज इस जूंग के अंदर कर सकें जूंइर प्रोग्रामर कर सकता हो यादि कम्पनी हो रहा है यादि कम्पनी में तो आप कर चाहते हैं तब ग्राफिक डिजाइनर अगर होड़ित अभर ग्राफिक के बारे में आप उसके अपैसे उनकर मालों के इसके बारो में करते रहना चाहिए बढ़ा सकते हैं या और किसी भी कि मिल रहा है तो यह कारिया आपको कहीं पर कर सकते हैं करक्षे यदि किसी वेपसाइट पर या किसी प्रोग्राम पर या काई पर या करना हो तो यह सब चीज़ आपको कर सकते हैं तो यह अपको लिए कुछ ऐसे जो आप्षण प्रोग्राम दिये गए सब्सक्राइब ने सब्सक्राइब ने सब्सक्राइब पूरा कंपर्म होना चाहिए इसके बाद सब्सक्राइब इसके बाद ग्राफिक्स की डिजाइन करना वेबसाइट की डिजाइन करना यह सब्सक्राइब कर सकते हैं यह समरी मैंने आपको बताया है कि ओलेवल होता क्या है ओलेवल को करने के बाद आप क्या कर सकते हैं ओलेवल को कौन लोग कर सकते हैं यह सब आपको बताया गया है आप लोग को जैसे सबसे पहले ठीटिकल लिग्जाम होगा इसके बाद प्रेटकल के बाद आपको प्रोजेक कर सकते हैं प्रेवेट में प्रेवेट कंपनियों में प्रेवेट संथाओं में पड़ा हुआ लड़का या कुछ तरह भी जिए या कहीं पर आप करना चाहिए तो यह सब कर सकते हैं यह बहुत सारा चीज कर रहे हैं सभी लोग ऑनलाइन काम कर रहे हैं जो होम वर्क कर रहे हैं यह सब कर सकते हैं लेकिन सब्सक्राइब कर सकते हैं इसके बाद पाइथन बढ़िया से आना चाहिए और इंटरनेट आप इंटरनेट की समदित सारी चीज़ों को और दिवाइस कैसे यूज़ किया जाता है इंसों के बारे में आपको जानना पड़ेगा तब ही जाकर आपको लेवली जाम को पास कर सकते हैं ठीक है तो आज के वीडियो में बस इतना ही अगर यह वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक सब्सक्राइब करिए और कमेंट जरूर करिए अगर कोई चीज के आप से जानकारी लेना चाहते हैं जरूर कमेंट करिए ठाइक यू